हेलो एवरीवन, Campus Dekho के इस वीडियो सीरीज़ में हम लोग देख रहे हैं फैक्ट चेक और हम देख रहे हैं यूनिवर्सिटीज़ के से रिलेटेड जो भी फैक्ट्स हैं वो इंटरनेट पे क्या क्या अवेलेबल है एंड स्टूडेंट उसके बारे में कैसे जानकारी जुटा सकते हैं। अलग-अलग लोग जो यूट्यूब पे किसी भी यूनिवर्सिटीज़ का रिव्यू करते हैं वो अपने हिसाब से यूनिवर्सिटी के बारे में बताते हैं या जस्टिफाई करते हैं, मगर हमारा मकसद है कि एक ऑनेस्ट ओपिनियन स्टूडेंट खुद से निकाल सके, यूनिवर्सिटी के जानकारी ले सके। अगर उसको course fees, university reputation, affiliation, accreditation के बारे में कोई भी जानकारी लेनी है तो आप खुद से कैसे इन चीज़ों को देख सकते हैं, क्योंकि पाँच दस मिनट की वीडियोस में हम एक पर्सपेक्टिव ही दिखा सकते हैं, मगर आपको अगर डिटेल एनालिसिस करना है, डिटेल में समझना है किसी यूनिवर्सिटी के बारे में, तो आप यहीं जाकर देख सकते हैं। तो हम लोग सबसे पहले आते हैं RKDF University की ये वेबसाइट है, बट कैसे वेरीफाई करें। अगर हम सर्च करते हैं गूगल में तो यहाँ हमें देखते हैं R K D F dot A C dot in और ये बिंग का सर्च है। गूगल सर्च में अगर हम जाते हैं तो हमें दिखता है R K D F university dot O R G और स्क्रॉल डाउन करने से फिर नीचे हमें RKDF यूनिवर्सिटीज़ के बारे में और कोई वेबसाइट नहीं दिखती है। मगर अगर हम बिंग सर्च में जाते हैं तो यहाँ, इसलिए मैं बिंग सर्च करके आपको दिखाता हूँ क्योंकि दोनों के अपने ना सर्च के अलग-अलग मेथड्स हैं। अभी यहाँ R K D F university dot A C dot in दिखाता है और ये R K D F university dot in भी एक दिखा रहा है, डॉट अभी ये वाला वेबसाइट डॉट ओ आर जी यहाँ नहीं दिखा रहा है, right. So anyway if we, ये तो बड़ा ही कंफ्यूजिंग है कि स्टूडेंट कहाँ सर्च करे और कौन सी वेबसाइट ऑथेंटिक है नहीं है। अगर इसके हम जा रहे हैं, एक्चुअली अगर आप R K D F university simply search करोगे, रांची सर्च नहीं करोगे, तो ये RKDF University Bhopal में जो है R K D F dot A C dot in ये वाली खुल जाएगी और रांची वाला ये नहीं दिखाएगा। और इसलिए अगर आपको रांची में, रांची वाली यूनिवर्सिटी को सर्च करना है तो आपको यहाँ रांची लिखना पड़ेगा, तब जाके ये वेबसाइट आपको खुलेगी और वो ये ऑथेंटिक वेबसाइट रांची वाली RKDF University की है। एक्चुअली RKDF छः यूनिवर्सिटीज़ हैं, पांच शायद मध्य प्रदेश में है और एक रांची में इनका ब्रांच खुला है। और ये ओरिजिनल वेबसाइट भोपाल वाले RKDF University की है। तो अब इसको ऑथेंटिकेट करने के लिए एज यूजुअल हमें यूजीसी के साइट पर जा, जाकर चेक करना होगा। हम यूजीसी को चेक करते हैं। अगर हम यूजीसी की वेबसाइट को खोलें और यहाँ आ, इसमें अगर हम चेक करें और यहाँ से हमें पता चलेगा कि RKDF University जो लिस्टेड है, जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन में इन्होंने जो आ, अपना सारा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है वो क्या बताता है, राइट। तो ये यूजीसी की वेबसाइट है। यहाँ अगर हम एच ई आईज में यहाँ राइट साइड में आते हैं एंड स्टेट प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ को सर्च कर सक करते हैं तो हमें जो भी पेज खुलेगा वहाँ हमें स्टेट सेलेक्ट करना होगा एज यूजुअल जो हम देखते आ रहे हैं, राइट। तो यहाँ हम जाते हैं और जस्ट ये पेज लोड हो रहा है।
हाँ, यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में हम झारखंड सेलेक्ट करने से हमें RKDF अल्फाबेटिकली होगा, राधा गोविंद रामकृष्ण रामकृष्ण धर्मार्थ फाउंडेशन RKDF university. यहाँ वेबसाइट पे क्लिक करने से राइट क्लिक है ना, ये झारखंड वाली यूनिवर्सिटी का यही R K D F university dot O R G, यानी ये तो वेरीफाई हो गया कि R K D F university dot O R G की यही ओरिजिनल वेबसाइट है जो रांची वाली यूनिवर्सिटी अगर हम देख रहे हैं तो। और यूजीसी में लिस्टेड है क्योंकि यूजीसी की वेबसाइट पे 294 नंबर झारखंड के अंदर ये आती है। अगर हम अदर डिटेल्स में इसका चेक करें तो हमें दिखता है कि यूनिवर्सिटी 2018 में फॉर्म हुई है और ऑब्वियसली इतनी नई यूनिवर्सिटी होने के कारण इसमें कोई भी डिटेल्स अभी होंगी नहीं, इसके लिए हमें एक दो साल का और इंतज़ार करना पड़ सकता है। तो यूजीसी से प्रॉपर अप्रूवल है इसके पास, इसके लिए कोई भी परेशानी की बात नहीं है। अभी हम यूनिवर्सिटी के बाकी चीज़ों को एक्सप्लोर करेंगे, देखने की कोशिश करेंगे कि यूनिवर्सिटी कैसी है और इसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे है। तो मैं जब सर्च कर रहा था इस रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर तो मैंने देखा कि बहुत सारे ग्रेट इंफ्रास्ट्रक्चर दिखाए जा रहे हैं रांची रांची को दिखाकर, जैसे ये RKDF University Ranchi, मगर ये RKDF University Ranchi है नहीं, राइट। तो मैंने बहुत ही लोगों से वेरीफाई किया और मैं गया भी और मुझे मैं बहुत सरप्राइज लगा। मैंने ये सोचा कि ये RKDF यूनिवर्सिटी होगी, मगर एक्चुअली ये RKDF यूनिवर्सिटी नहीं है, ये एमपी वाली यूनिवर्सिटी है। आपको जैसे ये वाली भी यूनिवर्सिटी RKDF नहीं है, आप इसको बहुत सारे न्यूज़ आउटलेट में देख सकते हो। जब एक बार इसकी फर्जी रेट लिस्ट, ये तो एमपी में कॉमन सी बात है, बहुत जगह पर देखा गया है। मेरा ये एजम्पशन नहीं है, यहाँ लिखा हुआ है कि ऐसा कुछ हुआ था। और ये, ये देखो, ये इमेज भोपाल के दैनिक भास्कर की है, तो आप यहाँ से क्रॉस चेक कर सकते हो कि ये जो यहाँ आप इमेज देख रहे हो ये जरूरी नहीं ये रांची की नहीं है, जबकि उन्होंने लिखा हुआ RKDF University Ranchi admission 2023, मतलब ये इमेज का इस्तेमाल करते हैं तो ये ठीक नहीं है। जो एक्चुअल यूनिवर्सिटीज की बिल्डिंग है वो होने होनी चाहिए, वो दिखनी चाहिए सबको। 2018 में खुली है, 5 साल हो गया है और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अब यूनिवर्सिटी के पास प्रॉपर बिल्डिंग हो। मगर बहुत ढूंढने के बावजूद भी मुझे इसके कोई भी ऑथेंटिक बिल्डिंग नहीं दिखा। यही एक दिखता है RKDF University Ranchi, जहाँ रांची लिखा हुआ है और ये है। अब ये शटर लगा हुआ है, पता नहीं ये कैसी बिल्डिंग है, बहुत ही छोटा सा एरिया है, प्रॉपर कोई कैंपस नहीं है इनके पास, एक रेंटेड बिल्डिंग में चल रही है यूनिवर्सिटी। वीक पोजीशनिंग है, मैं ये बता सकता हूँ। और आप इसके और भी इमेजेस सर्च करो, ये पता करना कि भाई प्रॉपरली हम इसको कैसे देखेंगे, तो आप ये RKDF यूनिवर्सिटी के कुछ स्टूडेंट के वीलॉग्स देख लो। इस यूनिवर्सिटी स्टूडेंट ने जो वीलॉग बनाया हुआ है इसमें आप देखोगे ये इसके यूनिवर्सिटी का, RKDF यूनिवर्सिटी का हॉस्टल है। एंड ये इसके एकेडमिक ब्लॉक्स होंगे, राइट। यही तो ऐसा ही कुछ RKDF university all in all है और इसमें ज़्यादा खास इंफॉर्मेशंस है नहीं। अगर हम गूगल मैप्स में जाते हैं और गूगल मैप में अगर आप RKDF यूनिवर्सिटी सर्च करते हो तो ये देखो यही दिखता है यहाँ पे RKDF यूनिवर्सिटी, यही है आपकी RKDF यूनिवर्सिटी। यहाँ बहुत बड़ा सा बोर्ड लगा हुआ है, ये देखो। और इसमें कहीं भी बिल्डिंग इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है, क्लासरूम के वीडियोस दिए गए हैं और लैब लेबोरेटरीज के वीडियो दिए गए हैं, लेकिन कहीं भी बिल्डिंग यानी इनके पास है ही नहीं तो ये दिखाएंगे क्या, दिखाने के लिए बस यही है, इसलिए ये रखा गया है। तो बिल्डिंग नहीं है यूनिवर्सिटी के पास अभी के लिए, यूनिवर्सिटी नहीं है, हो सकता है ये बना रहे हो, नया कैंपस का भी डिसाइड किया, लेकिन ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन ना तो इन्होंने अपनी वेबसाइट पर अपडेट की हुई है। आप इसमें अवेलेबल 400 फोटोज़ को स्क्रॉल करते रह जाओगे लेकिन आपको RKDF University Ranchi से रिलेटेड कोई भी इमेज नहीं मिलेगी इसकी बिल्डिंग से रिलेटेड। यानी इंफ्रास्ट्रक्चरली बहुत ही वीक है रांची, पूरे झारखंड में सबसे वीक इंफ्रास्ट्रक्चर। अगर प्रॉपर रांची कैपिटल में मैं जब 2023 में जुलाई में ये वीडियो बना रहा हूँ उस समय का स्टेटस है इसका, हो सकता है जब फ्यूचर में लोग देखें तो ये चेंज हो जाए। अगर मैं इसके डिस्टेंस को रांची रेलवे स्टेशन से देखूँ तो बहुत नज़दीक है, 7 किलोमीटर, यानी विद इन सिटी है। अभी रेंटेड बिल्डिंग में है तो पॉसिबली बहुत ही आसान होगा। और खादगरा बस स्टैंड से 9। तो अभी तक जितनी यूनिवर्सिटीज़ हमने रिव्यू करा और रांची में प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें ये सबसे सेंटर में और सबसे जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम से उसके बहुत ही नज़दीक दिख रहा है हमें। सोशल मीडिया लिंक्स के बारे में बात करें तो फेसबुक में ऑलमोस्ट इन्होंने ठीक ठाक मेंटेन करके चल रहे हैं, बहुत अच्छा ठीक ही है, मतलब not so good but अभी जिस तरह से नई यूनिवर्सिटीज़ है उस हिसाब से ठीक ही है। और बाकी इसके बहुत सारे लिंक्डइन वगैरह प्रोफाइल खुलते नहीं हैं। इसको आप चेक कैसे करोगे तो जब आप जनरली किसी भी यूनिवर्सिटी के फुटर में जाने से हमें उसके सारे, ये देखो फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम इन वगैरह आपको दिख जाएंगे। इंस्टाग्राम में भी सेम चीज़ें हैं और लिंक्डइन वगैरह खुलता नहीं है इसका, यानी उस पर प्रोफाइल्स नहीं है। तो थोड़ा सा यूनिवर्सिटी को अपडेट होना ज़रूरी है। और ये RKDF यूनिवर्सिटी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन ही बता रहे हैं कि 1,80,000 स्टूडेंट इनरोल्ड, जो कि मुझे लगता है कि RKDF यूनिवर्सिटी ओवरऑल की बात बता रहे हैं। तो रांची में इनके पास कोई एक्सपर्टीज़ नहीं है, रांची में इनके पास कोई खास डेटा नहीं है, इसलिए ये जो पूरे ग्रुप ऑफ RKDF यूनिवर्सिटीज़ का डेटा है वो दिखा रहे हैं। और ये कहीं ना कहीं आपके लिए मिसलीडिंग है, ऐसा मुझे लगता है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस अवेलेबल डेटा को यूनिवर्सिटी को बोलो कि वो आपको आ, सही बता के दिखाए तो, और मुझे बताइए कि क्या ऐसा आपने कभी किया, यूनिवर्सिटी से पता किया और यूनिवर्सिटी आपको क्या बोल रही है, राइट। यहाँ देखो ये सारी इन्फॉर्म वीडियोस, इमेजेस हैं जो RKDF University की तरफ से इमेज गैलरी में डाला गया, लेकिन कहीं भी प्रॉपर बिल्डिंग के स्ट्रक्चर मुझे दिखाई नहीं दिए। अगर आपके पास कोई इमेज है तो हमें ज़रूर लिंक भेजिए, हम इसको अपने आने वाली वीडियोस में ज़रूर दिखाएंगे। क्या सब प्रोग्राम चलते हैं यहाँ? तो बीटेक हो, होता है, मेजोरिटी ऑफ डिपार्टमेंट में बीए ऑनर्स के कोर्सेज चलते हैं, बीबीए चलता है और एमबीए चलता है। मतलब अभी यूनिवर्सिटी में बहुत ही कम कोर्स चल रहे हैं। बीसीए, बीसीए इनकॉर्पोरेट, अब देखो बीसीए इनकॉर्पोरेट क्या चलाते हैं ये, बीएससी, एमए, डिप्लोमा, डीसीए, पीजीडीसीए, बीकॉम। तो स्कूल वाइज स्ट्रक्चर्ड नहीं है। और ये सारे चीज़ें आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो। एमसीए, ये मास्टर डिग्री है, master in hospital administration, fashion designing, law, इतने सारे कोर्सेस यूनिवर्सिटी रन करती है। मैं कॉर्पोरेट बीसीए चेक कर रहा था क्योंकि corporates are very rare courses जो रांची में ऐसे यूनिवर्सिटीज़ में अवेलेबल होना इस पर डिफिकल्ट। हम इसको एक्सप्लोर करेंगे फिर कभी अगली वीडियो में। आप बताइए कि क्या हमें कॉर्पोरेट कोर्सेस यहाँ जितने भी यूनिवर्सिटीज़ है उसमें चल रहे हैं उसके बारे में वीडियोस बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। फिर अगर आप एडमिशन सेक्शन में जाते हो और एलिजिबिलिटी क्राइटेरियन फीस स्ट्रक्चर में चेक करते हैं तो यहाँ आपको यूनिवर्सिटी का फीस स्ट्रक्चर खुल जाता है। बीटेक का पचपन हज़ार, B C A thirty two, B B A is thirty five, this is per semester. ठीक है, तो ये टोटल फीस है यहाँ दिया हुआ है। आप सारी जितने भी कोर्सेस यहाँ चल रहे हैं उनके डिटेल्स यहाँ चेक करिए। और एडमिशन रिलेटेड जो भी जानकारी है वो मुझे लगता है कि आप यूनिवर्सिटी की जो प्रॉपर वेबसाइट है वहाँ अगर विजिट करोगे तो ये एक एडमिशन फॉर्म है। कॉन्टैक्ट अस में जाकर आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और बॉटम में अगर हम फुटर साइड में चेक करें तो हमें कुछ दो नंबर मिलते हैं। इन नंबर्स पे आप ट्राई करो और होपफुली आपकी क्वेरीज यहाँ रिजॉल्व हो जाएंगी। तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन थी जो जनरली हम यूनिवर्सिटी को जब इंट्रो वीडियोस बनाते हैं, फैक्ट चेक करते हैं, तो हमारा मेन पर्पस ये होता है कि यूनिवर्सिटीज़ में जो भी कोर्सेज चल रहे हैं उससे रिलेटेड प्रॉपर अप्रूवल है कि नहीं। तो यूजीसी का अप्रूवल मैं हमने पाया इसमें, मगर पूरी वेबसाइट पे जिस तरह से ये कोर्स दिखा रहे हैं इन कोर्सेज के लिए इनके पास अगर जो भी जनरल कोर्सेज हैं इनसे रिलेटेड तो अभी तक कोई अप्रूवल, एडिशनल अप्रूवल दिखता नहीं मुझे। जैसे एल आई बी है और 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 लाइब्रेरी साइंसेस है, लॉ है, लॉ से रिलेटेड बार काउंसिल का इनके पास अपडेट होना चाहिए था, लेकिन मुझे मुझे इनकी वेबसाइट पर ऐसा कुछ दिखा नहीं। और कोई कोर्सेस, मेडिकल कोर्सेस ये अभी तक रन नहीं करते हैं, जिनके कारण इनको उस तरह के किसी भी अप्रूवल की रिक्वायरमेंट नहीं है। हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन चला लेकिन उसके लिए रिक्वायरमेंट नहीं है। तो मुझे बस बार काउंसिल का अपडेट नहीं दिखा, बाकी जो अप्रूवल्स जिस तरह के कोर्सेस ये चला रही है उसके प्रॉपर अप्रूवल यूनिवर्सिटी के पास है, यूजीसी से एफिलिएटेड है, नई यूनिवर्सिटी है, 2018 की है, इसके 5-6 ब्रांचेस हैं, ज़्यादातर ब्रांचेस भोपाल मतलब एमपी में चल रहे हैं और ये रांची में चलने वाला इसका छठवां कैंपस है। सो, और भी वीडियोस के लिए हमें कमेंट करें इस यूनिवर्सिटी के बारे में और आपको क्या जानना है ये आप हमें लिख सकते हैं। हम इससे रिलेटेड और भी जानकारियाँ जुटाएंगे और आपके सवाल का जवाब देंगे आने वाले वीडियोस में। Thank you, thank you for watching this videos and hopefully you will like and subscribe our channel and stay connected, share these videos.